हमसे हमेशा जुड़े रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ।
जयपुर के अमरूदों का बाग में शनिवार को आयोजित जनसंवाद कार्यक्रम में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि भाजपा सरकार में मुद्दे लटकते-भटकते नहीं हैं। हमारा एकमात्र एजेंडा है विकास, जो हो रहा है और दिख भी रहा है। राजस्थान पिछले 4 साल से दोगुनी गति से विकास कर रहा है। अपने करीब एक घंटे के भाषण में मोदी ने कहा कि एक विदेशी एजेंसी ने अपनी रिपोर्ट में माना है कि बीते दो साल में पाँच करोड़ लोग गरीबी से मुक्त हुए हैं। इसका कारण है सरकार साफ नीयत से सही विकास कर रही है। देश में अब तक चौदह दशमलव पचास करोड़ से ज्यादा किसानों को मृदा स्वास्थ्य कार्ड दिया जा चुका है। राजस्थान में लगभग नब्बे लाख किसानों को ये कार्ड मिल चुका है। एक के बाद एक योजना के जरिए देश के प्रत्येक व्यक्ति के जीवन को सरल, सुरक्षित और सुगम बनाने का काम किया जा रहा है। सभी फसलों का मूल्य लागत का डेढ़ गुना कर दिया गया है। राजस्थान में स्वच्छ भारत मिशन के तहत लगभग अस्सी लाख शौचालयों का निर्माण किया गया है। ढाई करोड़ से अधिक जनधन खाते खोले गए हैं। छह लाख से अधिक गरीबों को घर दिए गए हैं। उज्ज्वला योजना के तहत तैंतीस लाख से अधिक माताओं बहनों को मुफ्त गैस कनेक्शन दिए गए हैं। प्रधानमंत्री ने भारत माता की जय, जय जवान जय किसान के नारे के साथ संबोधन शुरू किया। करीब इक्कीस सौ करोड़ की परियोजनाओं का शिलान्यास करते हुए उन्होंने कहा, मुझे ऐसे प्रोजेक्ट के शिलान्यास का मौका मिला है जो जीवन को सुखम बनाने वाला है। राजस्थान सदियों से देश को प्रेरणा दे रहा है। प्रधानमंत्री ने अपने संबोधन के दौरान सीएम सहित तीन नेताओं का जिक्र किया। बोले, मेरे साथी गजेंद्र सिंह काम कर रहे हैं, वसुंधरा राजे जनप्रिय मुख्यमंत्री है। जब मैं भाजपा में कार्यकर्ता होता था तब मदन लाल सैनी के साथ दौरे करता था। इस बीच पंडाल में रह रहकर मोदी मोदी का नारा लगता रहा। जयपुर से जागरूक टीवी की रिपोर्ट।